फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि किस एक गलती की वजह से आपके बच्चे का Confidence आप यहाँ से यहाँ ले आते हो और शायद यहाँ से भी नीचे ले जाते हो। वो आपकी एक गलती है, वो बच्चे की गलती नहीं है। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ कंपैरिजन करने की आदत। भाई देखो, parents की ना ये बहुत ही ज़्यादा गंदी आदत होती है और ये सिर्फ पढ़ाई को लेकर नहीं है, ना ना ना, मम्मियाँ तो इस बात पे भी कंपैरिजन कर देती है कि वो बच्चा दो रोटी खाता है तू क्यों नहीं खाता है, वो बच्चा तो एक गिलास दूध पीता है तू क्यों नहीं पीता है। <laughs> मतलब हर चीज़ में बच्चे के पीछे पड़ जाते हैं। वो बच्चे की स्पीड इतनी तेज़ है, तेरी क्यों नहीं है, उसे साइकिल चलानी आती है तुझे क्यों नहीं आती है। मतलब आप अपने बच्चे के Confidence को यहाँ से यहाँ कर देते हो। सिखाने की तो बात दूर की है, खिला पाने की तो बात दूर की है। मेरे बच्चा अगर दूध नहीं पीता तो मैं उसको बोलूँगी ठीक है दूध नहीं पीना पनीर खा लो, हम तो यही बोलेंगे ना। बट हम उसे दस बारी अगर यही सुनाते तू दूध क्यों नहीं पीता, तू दूध क्यों नहीं पीता, तो Confidence लेवल धीरे धीरे खुद ब खुद ख़त्म होने लग जाएगा बच्चे का। तो आपने कंपैरिजन करना बंद करना है। मतलब बाहर के बच्चों को तो छोड़ो, आजकल तो घर में ही अगर दो बच्चे हो गए तो उनमें ही parents कंपेयर करने लग जाते हैं कि इसने तो भाई अट्ठारहवें महीने में चलना शुरू कर दिया था, इसने क्यों नहीं किया, इसने तो नौवें महीने से बोलना शुरू कर दिया था, इसने क्यों नहीं किया। मतलब देखो, हर बच्चे की ना स्पीड अलग होती है, हर चीज़ की स्पीड अलग होती है। एक साइकिल चला रहा है बच्चा, हो सकता है एक बच्चा दो दिन में ही सीख जाए, हो सकता है एक बच्चा दो महीने में भी ना सीखे। तो आप इसके लिए उसे ब्लेम नहीं कर सकते, उसकी लर्निंग पावर स्लो है। इस बात को आपने ध्यान रखना है कि आपको उस पर ज़्यादा काम करना है, उसे ब्लेम करके कुछ नहीं होगा। आप चार बारी बोलोगे तो उसको साइकिल चलानी नहीं आ जाएगी। आपने उस पर फोकस ज़्यादा करना है, आपको इस बात का ध्यान रखना है। क्लास में तीस बच्चे हैं, हर बच्चा तो फर्स्ट नहीं आ सकता है, बट मैं अपने बच्चों की पीटीएम में जाती हूँ ना, सही में मेरे को तो बहुत टेंशन हो जाती है। <laughs> मतलब कुछ parents तो यार, मेरी बेटी अभी फोर्थ क्लास में है, मेरा बेटा अभी फर्स्ट क्लास में है, उनकी क्लास की जो मम्मी लोग हैं वो ऐसे बिहेव करती हैं जैसे बस इस क्लास के बाद तो मेरे बच्चे को दुनियादारी में पता नहीं क्या ही करना है, या उसको कॉलेज जाना है कि पता नहीं क्या। ऐसे टीचर से बात करते हैं ना कि अब क्या करें मैडम, इसके तो नंबर ही नहीं आता, अब हम क्या करें। मतलब मुझे समझ नहीं आता। उन बच्चों के भी यार फुल होते हैं, अगर आठ सब्जेक्ट है तो सात में फुल होंगे, एक में उसके दो तीन नंबर कम होंगे। बट parents ऐसे ट्रीट करते हैं कि समझाओ मैडम इसको यार, ये तो कुछ पढ़ता ही नहीं है घर में। मतलब जब मैं अपने बच्चों की रिपोर्ट कार्ड खोलती हूँ ना तो मुझे टेंशन हो जाती है <laughs> कि यार मेरे बच्चों के तो इतने नंबर नहीं आते। और मैं कभी अपने बच्चों को इस बात के लिए फोर्स भी नहीं करती। मुझे एक चीज़ पता है क्लियरली लाइफ में कि ना तो मैं कभी अपनी लाइफ में फुल स्कूल में टॉपर थी, मेरे हस्बैंड पढ़ने में बहुत अच्छे थे, बट स्टार्टिंग में फोर्थ फिफ्थ क्लास में मुझे नहीं लगता कि वो भी कोई टॉपर थे। तो लाइफ में कुछ ना कुछ बच्चा कर ही लेगा। आपके इतने ज़्यादा प्रेशराइज करने से ना वो बहाने ढूंढने लग जाएगा, और जिस दिन उसने बहाने ढूंढने लग गया वो, और उसके बहाने आपके ऊपर अप्लाई होने लग गए, समझ लो खेल ख़त्म। क्योंकि आप एक एज तक ही बच्चे को कंट्रोल कर सकते हो, सुना सकते हो। बाद में वो बच्चा आपसे दूर भागने लग जाएगा, छठी सातवीं में जाएगा, उसके पता है मैंने ट्यूशन जाना है, हाँ मम्मी मैं ट्यूशन जा रहा हूँ, जैसे ही बच्चा कुछ बोलेगा वो ब-, आप बच्चे को कुछ बोलोगे वो बच्चा वहाँ से निकल लेगा। तो आपने कभी भी बच्चे को कंपेयर नहीं करना है दूसरे बच्चों के साथ और दूसरे parents के सामने अपने बच्चे की बेइज्जती नहीं करनी। हाँ कुछ समझाओ इसको, ये तो पढ़ता ही नहीं है, कुछ तो कराओ इसको, ज़िंदगी में क्या करेगा ये। <laughs> मतलब इस तरीके की बातें मम्मी लोग करती है जिससे बच्चा फुल ऑन डीमोटिवेट हो जाता है। तो आपका बच्चा पढ़ने में कितना तेज़ है कितना तेज़ नहीं है, ये बात आप और आपके हस्बैंड डिस्कस कीजिए, कैसे आप उसकी हेल्प कर सकते हो ये डिस्कस कीजिए। टीचर से अगर आपको मिलना है तो बच्चे के सामने मत मिलिए, उसकी बुराई बच्चे के सामने मत कीजिए। I hope ये वीडियो अगर आपके लिए थोड़ी सी हेल्पफुल रही है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और दो बातें मैं आपसे सिंपल भाषा में पूरी वीडियो का निचोड़ आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि कभी भी बच्चों का कंपैरिजन मत कीजिए, चाहे बच्चों का आपस में हो, क्लास में हो, मोहल्ले के बच्चों के साथ हो या घर के बच्चों के साथ हो, कभी भी मत कीजिए। दूसरी चीज़, बच्चे की बुराई बच्चे के सामने मत कीजिए, समझाओ इसको, ये तो कुछ नहीं पढ़ता, इस तरीके की बातें जब आप करते हो ना, ये बच्चे के दिमाग में नेगेटिविटी लाती हैं और पढ़ने वाला बच्चा भी बोलेगा ना यार मम्मी ने तो बुराई ही करनी है, क्यों पढ़ूँ मैं, क्यों अपना दिमाग ख़राब करूँ। <laughs> तो इसलिए बच्चे के सामने कभी इस तरीके की बातें भी मत कीजिए। I hope इस वीडियो से आपकी थोड़ी सी हेल्प हुई है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएंगे। Thank you, thanks for watching, bye.